तो हे गाईज आज की वीडियो में हम आप सुभी को गजप का इंफोर्मेशन बताने वाले हैं मैं आवाइट 12 से रिलेटेड कि हमारे इंडिया में यह अपडेट कब तक देखने को मिलेगा और दोस्तों आप सुभी को राउंड 1, राउंड 2, राउंड 3 के भी बारे में बताने वाले हैं यह जो राउंड 1, राउंड 2, राउंड 3 डिवाइज में जो जितने बिसरे डिवाइज का नाम दिये गए हैं उन सभी के बारे में भी आज की वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं और दोस्तों आप सभी को बताने वाले हैं कि इंडिया में MIY12 का अपडेट कब से मिलना श्टार्ट होगा आज की वीडियो में आप सभी को यह फूल इंफरमिशन बताने वाले हैं तो दोस्तों रांड टू रांड तू रांड थी डिवा इस के बारे में तो दोस्तों यह जो डियुट की एप कुछ दिन पहले ही और सामी इंडिया के तरफ से यह इंफोर्मेशन आ रहा है कि 18 जून 2020 को हमारी इंडिया में एमारी 12 का स्टेबल आपडेट रोल आउट किया जाएगा जहां दोस्तों आप सुवे ने सही सुना है तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे लीग सबसे पहले अपडेट देखने को मिले है क्योंकि आप पता है बहुत ऐसे डिवाइज जो राउंड वांड टू राउंड तीरी के डिवाइज लिस्ट में नहीं दिये गए तो हो सकता है सामी इंडिया हो सकता है अपने तरफ से अलग डिवाइज लिस्ट जारी करे या फिर ह हो सकता है कि जो ग्लोबल इस्टेबल अपडेट का जो डिवाइज लिस्ट है वही हो सकता उसी के हिसाब से हमारे इंडिया में रॉल आउट क्या जाएगा पर देखते हैं वह 18 जून आने के बाद हमें पता चलेगा क्योंकि दोस्तों आगर आपको माइवाइट 12 से और लेट बताया कि हो सकता है आप से भी 18 जून के बाद ही पता चलेगा कि इंडिया में कौन-कौन से इभाइंज को अपडेट देखने को मिलेगा या हो सकता है की जो ग्लोबल इस्टेबल अपडेट इलिजिबल डिवाइज लिस्ट है या फिर उन ही के डिवाइज लिस्ट के सब किया जाएगा पर आप सभी को हम बता दे कि 18 जून आने के बाद ही आप हमें पता चलेगा कि हमारे इंडिया में सबसे पहले कौन सी डिवास को यह अपडेट देखने को मिलेगा और कब देखने को मिलेगा तो दोस्तों अगर यह छोटा से इंफरमिशन आप सभी को पसंद आ आज के लिए बस इतना है मिलते है नेक्स वीडियो में जाहिंद बंदे मातरम